Hi friends, welcome to my channel Stock Rider. So friends, stock analysis video में आपका स्वागत है। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अच्छा प्रॉफिट बुक किया होगा मुथूट फाइनेंस और अदर स्टॉक्स में, उन लोगों के लिए कॉन्ग्रेचुलेशंस। और इस स्टॉक के लिए बहुत सारी रिक्वेस्ट आई हुई थी कि वर्धमान टेक्सटाइल पे वीडियो बनाइए, तो उसी के बारे में analysis है। स्टॉक का नाम है वर्धमान टेक्सटाइल लिमिटेड। यहाँ पे मुझे कुछ एरर दिख रही है, यहाँ पे 52 वीक का हाई 2880 दिखा रहा है निफ्टी में, ओ सॉरी एनएसई की वेबसाइट पे। बट अगर मैं गूगल में सर्च करता हूँ तो 52 वीक का जो हाई है वो 576 दिखाता है। एनीवे हो सकता है कुछ प्रॉब्लम हो, बट 52 वीक का लो है 245। क्वांटिटी लास्ट ट्रेडिंग सेशन में ट्रेड हुई थी पाँच लाख उन्नीस हज़ार चार सौ तैंतालीस। डिलीवरी क्वांटिटी दो लाख छियालीस हज़ार आठ सौ पंद्रह। Delivery percentage forty seven point five two percent. Delivery percentage बहुत अच्छी उठाई जा रही है, अगर आप देख रहे हो forty seven point five two percent है, बहुत अच्छी डिलीवरी है। तो बात करते हैं मार्केट कैप की, 8,334 करोड़ की है। डेट उन्नीस सौ तिरसठ करोड़ का है, pledge percentage zero. Share holding pattern की बात करते हैं, प्रमोटर्स की लास्ट थ्री क्वार्टर में 63.15 से 62.91 ये थोड़ी कम हुई है। एफ I I six point three zero से 7.51 ये बढ़ी है, लेकिन लास्ट टू क्वार्टर की कंपैरिजन में थोड़ी कम हुई है। D I I eighteen point eight four से 16.56 ये कम है, लेकिन लास्ट टू क्वार्टर की कंपैरिजन में बढ़ी है 16.52 से 16.56। गवर्नमेंट का स्टेक यहाँ पे लास्ट टू क्वार्टर लास्ट क्वार्टर में 0.34 था, अभी जीरो हो गया है। पब्लिक यानी रिटेलर्स 11.71 से 13.01। रिटेलर्स तो बहुत ज़्यादा बुलिश हैं इस स्टॉक के अंदर। ओवरऑल देखा जाए शेयर होल्डिंग पैटर्न सही है। तो चार्ट पे बात करते हैं, ये वीकली चार्ट, वीकली चार्ट हमारे सही 42, ये है वनडे का चार्ट, वनडे के चार्ट हमारे सही 57, और यहाँ पे है वन आवर का चार्ट, वन आवर के चार्ट हमारे सही 56। ओवरऑल तीनों चार्ट हमारे सही बुलिश है। वन बाई वन चार्ट के analysis करेंगे। वन वीक का चार्ट है, यहाँ पे हाई 576 के आसपास दिख रहा है, लो दिख रहा है 245 के आसपास में। यहाँ पे अगर आप देखेंगे, यहाँ से अगर आप देख रहे हो, यहाँ पे एक साफ सेल, उसके बाद में थोड़ा सा पुल बैक, उसके बाद से फिर एक थोड़ा सा डाउन साइड, उसके बाद में डब्लू पैटर्न यहाँ कंफर्म और अप साइड हुआ। तो अभी यहाँ पे टू वीक्स यानी ये वीक तो अभी स्टार्ट हुआ है, एक वीक में यहाँ पे एक ऊपर कंसोलिडेट कर रहा है अभी, और 308.90 पे स्टॉक बंद हुआ है। अब बात करते हैं वन डे के चार्ट में। तो वन डे के चार्ट में देखिए, यहाँ पे स्टॉक ट्रेंड लाइन, यहाँ पे एक सपोर्ट मतलब ट्रेंड लाइन जो है वो फॉलो की है, उसके बाद से एक बड़ा अप मूव हुआ, उसके बाद से एक दिख रहा होगा आपको फ्लैग टाइप ऑफ पैटर्न बना दिया इस स्टॉक ने।
तो वनडे के चार्ट में एक फ्लैग पैटर्न दिख रहा है। यहाँ पे अगर आपको ये स्टॉक 312 के ऊपर अगर निकलता है आप buying कर सकते हैं। पहला टारगेट इसका 326 के आसपास, ये दोनों वीक दिख रही होंगी आपको 326, 327 के आसपास में है। अगर ये यहाँ से ऊपर और जाता है तो 350, यहाँ पे 350 के बाद में क्या होगा, ये स्टॉक अगर आप प्रीवियस हिस्ट्री देख रहे होगे, ये स्टॉक नीचे आया, ऊपर यहीं पे कंसोलिडेट करता रहा, फिर उसके बाद में यहाँ पे एक 430 के आसपास में एक ब्रेकआउट दिया, बहुत ऊपर तक चला गया। तो 350 के बाद में यहाँ पे कंसोलिडेट करेगा ही करेगा, प्रीवियस हिस्ट्री भी यही कह रही है। इस जोन में रहेगा 352 430 के बीच में, जब भी देगा एक बड़ा मूव देगा 430 के ऊपर, फिर यहाँ पे एक रेसिस्टेंस दिख रहा है 486 के आसपास में। ये हो गई वनडे के चार्ट की analysis, यानी कि यहाँ से अगर 312 के ऊपर निकलता है 326, 327 एक आपका पहला टारगेट हो जाना चाहिए, उसके बाद से 350। जो लोग शॉर्ट टर्म में देख रहे हैं ये दो टारगेट याद रखिए, 326, थ्री, थ्री फिफ्टी, ये दो टारगेट हैं। जो लोग लॉन्ग टर्म में इन्वेस्टमेंट देख रहे हैं 430, 486, ये कुछ महीने लग जाएंगे इसको यहाँ तक पहुँचने में। वन वीक में अगर हम टारगेट की बात करते हैं, यहाँ पे देखिए एक डब्लू पैटर्न बनाया है जैसे मैंने दिखाया था अभी, उसके बाद से ऊपर 378 का ऊपर यहाँ पे टारगेट होगा, उसके बाद से 420 के आसपास में ये जो पूरा रेंज दिख रही है यहाँ पे 420 के आसपास में है। बट वन डे में एकदम क्लियर है ऊपर यहाँ पे 326, 350 और उसके बाद से तो फिर ये कंसोलिडेट करते करते फिर स्लो एंड ग्रेजुअली ऊपर जाएगा। यहाँ पे भी अगर आप देख रहे होगे, यहाँ पे भी इसने एक ट्रेंड लाइन बनाई थी, उसके बाद से उसको सपोर्ट करते हुए ऊपर निकला है स्टॉक। अब मैं आ जाता हूँ वन आवर के चार्ट में। वन आवर के चार्ट में भी आपको क्लियर इंडिकेशन दिख जाएगा। यहाँ से बड़ी कैंडल्स बनाई, उसके बाद से ये एक रेंज के अंदर है। अब नीचे की जो रेंज है वो 293 के आसपास में है, ऊपर की जो रेंज है वो 310 के आसपास में है, ये जो रेंज है यहाँ पे। तो ये ट्रेंड लाइन ब्रेक करने की कोशिश कर रहा है। लास्ट आवर की जो कैंडल है आप देख रहे हो, एक डोजी तो नहीं कह सकते, हैमर टाइप है, बट ग्रीन कैंडल है। तो यहाँ से अगर ये स्टॉक, जैसे मैंने बताया 300 वन डे के चार्ट में 312 के ऊपर बोला है मैंने, तो 312 के ऊपर निकलने दीजिए। ऊपर ये 318, फिर उसके बाद 327 तो जाना ही है। उसके बाद से तो बड़े टारगेट्स हैं, फिर 350 तक ऊपर ये स्टॉक दिखाएगा। यहाँ पे 350 के आसपास, 353 या 355, ये देख रहे होगे आप यहाँ पे 358 के आसपास में है। तो यहाँ पे ये यहाँ तक ये स्टॉक ऊपर जा सकता है। ये शॉर्ट टर्म के टारगेट है, लॉन्ग टर्म में मैंने बता दिया है आपको 430, 486, 486 तक जा सकता है। जो लोग लॉन्ग टर्म में इन्वेस्टमेंट देख रहे हैं उनके लिए, शॉर्ट टर्म के लिए 350 तक भी निकाल सकते हो। अगर यहाँ से स्टॉक निकलता है 38 पॉइंट हो गए, मोर देन 10% हो गया, आप लेके निकल सकते हो, प्रॉफिट बुक कर सकते हो।
उसके बाद से तो लॉन्ग टर्म वालों के लिए है, स्पेस ही स्पेस है, बहुत स्पेस है ऊपर। नीचे अगर आपको एसएल रखना है 260 के आसपास एसएल रख सकते हैं इस स्टॉक में। 260 के नीचे आ जाएगा तो फिर आपको स्टॉक यहाँ से एग्जिट करना पड़ेगा एट एनी कॉस्ट, क्योंकि अगर आप, अगर मैं यहाँ से देखूँ, अगर यहाँ पे एक डब्लू पैटर्न बना के ये स्टॉक ऊपर निकला है, यहाँ पे कंसोलिडेट कर रहा है, हाई निकल, हाई अगर इस कैंडल का ब्रेक करेगा तो यहाँ पे 313 आ रहा है, जबकि मैं 312 बोल रहा हूँ, तो ऊपर 327 तो जाना ही है। लेकिन अगर सपोज कीजिए ये यहाँ से गया, अपसाइड गया, यहाँ से ब्रेकआउट ही फेलियर हो गया, यहाँ से ब्रेकआउट तो दिया, यहाँ पे कंसोलिडेट किया, फिर नीचे आ गया, देन तो फिर 260 के आसपास में आपको एसएल रखना पड़ेगा। अगर ये एसएल हिट हो जाता है आपको निकलना पड़ेगा। बट जो अभी का सिनारियो है उसमें ये स्टॉक अभी बुलिश दिख रहा है, यहाँ पे फ्लैग टाइप पैटर्न बना दिया है इसने, यहाँ से फ्लैग टाइप पैटर्न बना के अगर ये ऊपर निकलेगा तो 327 देन 350, ये टारगेट्स आप स्विंग ट्रेड के लिए रख सकते हैं। बाकी जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट है उनके लिए ये टारगेट्स मैंने बता दिए हैं। सो फ्रेंड्स, अभी के लिए वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। कोई क्वेरी क्वेश्चन है आप वीडियो कमेंट बॉक्स में पोस्ट कर सकते हैं, और मेरा टेलीग्राम चैनल है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, आप जाके ज्वाइन कर सकते हैं। So thank you friends, thanks a lot, bye bye for now.